स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल पे आज के वीडियो में हम पुरानी बेकार चादर का यूज करके बहुत ही प्यारा सा इस्टोरेज बास्केट बना के रेडी करेंगे और बिल्कुल इजी तरीके से बनाएंगे तो मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेश्ट है कि एक बार वीडियो को पूरा देख लीजेगा वीडियो आपको बहुत ही जादा पसंद आएगी और बिल्कुल इजी तरीके से हम इस्टोरेज बास्केट बना के रेडी करेंगे तो यह देखिए जो बैडशीट का जो कुछ अच्छा पार्ट था तो मैंने उसे यह देखिए कट कर लिया है तो यह देखिए उन्ने सिंच मैंने लंबाई रखी है और उन्ने सिंची मैंने चोडाई रखी है तो यदि आपके पास shopping bag है तो आप shopping bag का यूज कर सकते हैं या तो फिर आप बोरी का भी यूज करके इस storage basket को बहुत easy तरीके से बहुत ही आसान तरीके से बना के ready कर सकते हैं तो ये देखिए कपड़े को इस प्रकार से रखना है और जिस side पे हमने कपड़ों को cutting किया है तो उसी side पे हम बोरी को या फिर आपके पास shopping bag है तो आप shopping bag को भी cut कर सकते हैं अब नीचे की तरफ ये देखिए मैंने बोरी रखी है फिर बीच पे मैंने चादर के कपड़े को सीधा करके रखा है और ये जो उपर वाला जो चादर का कपड़ा है उसको हम उल्टा करके रखींगे तो ये देखिए इस प्रकार से हमको रख लेना है पहले तो कपड़ों को चारो तरब से आप इन कपड़ों को पिनप जरूर कर लीजेगा जिससे कि आपको सिलाई लगाने में बहुत ही आसानी होगी और चारो तरफ आप बहुत ही आसान तरीके से सिलाई लगा लेंगे और आपके जो कपड़े हैं वो इधर उधर फिस लेंगे नहीं तो अब हमको इसके चारो तरफ सिलाई लगा लेना है और थोड़ी सी जगह को हम छोड़ देंगे जिससे कि हम इसको पलट के रेडी कर लेंगे चारो तरब से सिलाई लगाने के बाद इसके जो कोने हैं उनको हम थोड़ा थोड़ा काड देंगे इस प्रकार से हम कटिंग कर देंगे और फिर इसको पलट के हम रेडी कर लेंगे तो यह देखिए इस प्रकार से पलट लेंगे हां और इसके जो कौने हैं उनको भी अच्छे से निकाल लेंगे कैची या कोई भी नुकीली चीज से आप इसके कौने को थोड़ा सा निकाल लीजेगा और आप इस स्टोरेज बास्केट को किसी भी पुराने कपड़े से बना के रेडी कर सकते हैं यदि आपके पास कोई बैरशीट है चादर है या कोई ऐसा कपड़ा है जिसका आप यूज करना चाहते हैं जिससे आप कुछ बना के रेडी करना चाहते हैं तो उससे आप इस storage basket को बना के रेडी कर सकते हैं और जो खुल हुआ part था हमारा मैंने उसको भी सिलाई लगा दी है और अब ये देखिए चारो तरब से इसके कोने बराबर हैं तो इस प्रकार से हम इसको fold कर लेंगे तो ये देखिए कपड़ों को अच्छे से बराबर करके रख लीजिएगा और साड़े चार इंच by साड़े चार इंच का हमको box बनाना है तो ये देखिए इस प्रकार से निशान लगा लेंगे दोनों तरब तो दोनों तरब बराबर निशान लगाना है साड़े चार इंच बाई साड़े चार इंच का और इस प्रकार से ये देखिए इस बॉक्स को हमको कट कर लेना है तो कुछ इस प्रकार से बनके ये रेडी हो जाएगा अब इस प्रकार से चारो तरफ भी सेंटर पर ये देखे इस प्रकार से निशान लगा लेना है चारो तरफ मैंने एक बॉक्स बना लिया है और हमने ये जो कटिंग निकली थी तो उससे हमको पट्टी बना के रेडी करना है तो यहाँ पर ये देखे इस प्रकार से पत्ली पत्ली पत्टी हमको बना लेना है और ये देखे यहाँ पर चार इंच लंबाई रखी है मैंने और डेर इंच उड़ाई रखी है और इस प्रकार से ये देखे फोर पत्टी हम बना के रेडी कर लेंगे तो ये देखिए जहाँ पर हमने बीच पर ये निशान लगाए थे तो उनकी उपर हम सिलाई कर देंगे अब हमको इस प्रकार से कपड़ों को पकड़ना है और सिलाई लगा देना है तो चारो तरफ हम इसी प्रकार से कपड़ों को पकड़के सिलाई लगा लेंगे और बिल्कुल आसान तरीके से बहुत अच्छे साइच पे हमारा ये बास्केट बनके रेडी हो जाएगा तो चारो तरफ से सिलाई लगा लेने के बाद ये देखिए कुछ इस प्रकार से ये रेडी होगा अब हमको क्या गरना है कि पतली पतली हम शॉपिंग बैक से पतिया कट कर लेंगे या तो फिर आप किसी कपड़े की पतिया भी लगा सकते हैं तो यहाँ पे मैंने ये देखिए जो हमारे ये जो कौने हैं उनके साइच पे मैंने पतिया कट कर ली है तो इस प्रकार से नापके आप पटिया कट कर लीजेगा और इस प्रकार से फोल्ड करके हम चारो तरफ यह देखिए इस प्रकार से मैंने पाइपिंग पटि लगा के रेडी कर दी है तो बहुत ही अच्छा सा इसका लूक आने लगा है और आप चाहें तो इसको दोनों तरब से यूज कर सकते हैं तो इस प्रकार से फोल्ड करके भी आप इस बास्केट का यूज कर सकते हैं और चाहें तो फिर आप ये देखिए इस प्रकार से भी इस और्गनाइजर का आप यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से और बहुत ही जल्दी बनके ये organizer ready हो जाता है अब हमने ये जो पटिया कट करी थी तो इन पटियों को हम इस प्रकार से ये देखे बीच पे निशान लगा के इनको हम दोनों तरब से ये देखे सिलाई लगा देंगे तो चारो तरब हम चारो पटियों को जोड़ेंगे सिलाई लगा के तो बस इसी प्रकार से ये देखे इन पे हम को सिलाई लगा लेना है और जब तक मैं चारो पटियों को जोड़ रही हूँ friends तो फ्रेंज्ट आप मेरे वीडियों को लाइक कर दीजिएगा और यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए आने वाली वीडियो देखने के लिए तो ये देखिए जैसे हमने ये दोनों पट्टियों को जोड़ा है वैसे हम चारों पट्टियों को मैंने इस प्रकार से ये देखिए जोड़ दिया है और कुछ इस प्रकार से ये बासकेट ओर्गनाइजर बनके रैडि हो जाएगा तो ये जो हमने जो पट्टियां लगाई हैं जो हेंडल लगाए हैं तो उनसे इस storage basket को उठाने में आसानी होगी बिल्कुल आसान तरीके से इस प्रकार का आप storage basket बना के ready कर सकते हैं और बहुती जल्दी 10 मिनट पे ये बन के ready हो जाएगा और पुराने वेकार कपड़े तो हम सभी लोगों के घरों पे होते हैं पैर शीट होती है और समझ पर नहीं आता है कि इनसे हम क्या बनाके ready करें तो आप इस प्रकार का organizer बनाके ready कर सकते हैं और इस organizer को आप किचन पर भी चीजों को इस टोर करने के लिए यूज कर सकते हैं या फिर आप इस organizer का यूज कपड़ों को अच्छे से organize करने के लिए भी कर सकते हैं तो ये देखिए इस प्रकार से fold करके आप इस organizer पे बच्चों की कपड़े रख सकते हैं आपकी कुरतियां अच्छे से store करके रख सकते हैं तो ये देखिए जो भी कपड़ आ गए हैं और आप इस organizer को और भी बड़े साइच पे भी सेम तरीके से बना के ready कर सकते हैं और इस प्रकार से भी ये देखिए आप इस पर कपड़े रख सकते हैं तो बहुत ही अच्छा organizer है बिल्कुल जल्दी बनके ready हो जाता है और बहुत ही useful organizer है आज की वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को आज लाइक करना बिल्कुल मत भोलिएगा तो मिलते हैं जल्दी next वीडियो में एक नई वीडियो के साथ आशा करती हूँ friends आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी thank you आपको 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 झाल झाल